हरे कृष्णा, आज मैं आपके लिए बाजरे का ढेबरा की रेसिपी लेकर आई हूँ। बाजरे का आटा अगर आपको नहीं पसंद, क्योंकि वो बहुत ड्राई होता है, रोटी जो होती है ना बहुत हार्ड बनती है, अगर आपको नहीं पसंद तो एक बार ये ढेबरा बनाकर देखिए, बाजरे के आटे से प्यार हो जाएगा, सच बता रही हूँ। यानी पूरी सर्दी आप इसे बनाकर खाने वाले हैं, ये इतना टेस्टी बनता है। इसके लिए हमने यहाँ पर एक परात ले ली है, इसमें डालेंगे डेढ़ कप बाजरे का आटा, साथ ही डालेंगे आधा कप गेहूं का आटा बाइंडिंग के लिए, और डालेंगे दो कप ताज़ी हरी मेथी जिसे हमने अच्छे से धोकर और काट लिया है। साथ ही इसमें डालेंगे आधा कप हरा धनिया, दो इंच अदरक को ग्रेट करके डालेंगे, साथ ही एक से दो हरी मिर्च डाल दीजिए, यानी जितना तीखा आप खाना चाहते हैं। एक छोटी चम्मच साबुत धनिया डालेंगे, दो बड़े चम्मच सफ़ेद तिल, एक छोटी चम्मच अजवाइन को हाथ से क्रश करके डाल दीजिए, थोड़ी सी हींग डालेंगे बस दो पिंच, और साथ ही इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, इसे डालना ऑप्शनल है, आधी छोटी चम्मच ही गरम मसाला और आधी छोटी चम्मच ही चाट मसाला डाल देंगे। और अब आटा लगाने के लिए हम इसमें दही डालेंगे। दही अगर ताज़ी है तो आप इसमें तीन से चार चम्मच डाल दीजिए, और दही का जो पानी होता है ना बचा हुआ वो भी डाल सकते हैं, और इसका आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। अगर दही खट्टी है तो आप इसमें दही थोड़ा सा डालें और बाकी का पानी डाल करके आटा लगा लीजिए। मैंने इसे दही से ही मला है और ये देखिए हमारा आटा लग करके तैयार हो गया है। अब इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख दीजिए ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। अब इसमें से एक लोई ले लेंगे और सूखे आटा लगा करके इसे बेल लेंगे। नॉर्मल रोटी की तरह बेलना है हम इसे। और यहाँ पर हमने तवा पहले ही गर्म कर लिया है, इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा लेंगे और इसके ऊपर ये रोटी डाल देंगे बाजरे की। और जैसे ही नीचे से सिक गई है इसे पलट देंगे और हल्का हल्का घी लगाकर दोनों साइड से इसे सेक लीजिए। ये देखिए कितनी बढ़िया सिक गई है। इसी तरीके से आप बाकी सारी रोटी बना करके तैयार कर लीजिए, यानी कि ढेबरा बना करके तैयार कर लीजिए। और ये देखिए हमारे बाजरे और मेथी का ढेबरा बन करके तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, मतलब बच्चों को भी नहीं पता चला कि हमने इसमें मेथी और बाजरा डाला हुआ है, क्योंकि बाजरे के आटे का जो टेस्ट था ना वो दही की वजह से काफ़ी हद तक माइल्ड हो गया है, काफ़ी हद तक ये आटा सॉफ्ट बनी थी रोटी। और जो मेथी थी वो उसकी कड़वाहट तो बिल्कुल भी नहीं आई थी, क्योंकि हमने इसमें सफ़ेद तिल डाले हैं और साथ ही इसे दही से मला था इस वजह से भी। और मैंने इसे सर्व किया है मक्खन, दही और साथ ही इसे हरी मिर्च और आंवले के अचार के साथ। आप चाहें तो इसे सिंपल चाय के साथ भी खा लेंगे ना तो भी ये बहुत टेस्टी लगने वाला है। तो फ्रेंड्स मैं तो इसे इंजॉय कर रही हूँ, इसका टेस्ट एकदम शानदार है। आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और नेक्स्ट रेसिपी मैं बनाने वाली हूँ gajar ka halwa, जो सबको बहुत पसंद होता है, स्पेशली सर्दियों में। उफ, इतनी टेस्टी लगती है ना कि क्या बताऊँ। यहाँ पर मैंने एक किलो गाजर ले ली है और इनको हम इस तरीके से छील लेंगे और फिर इसे धो लेंगे और फिर इसे कद्दूकस यानी कि ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो हाथ से कर लीजिए या फिर फूड प्रोसेसर में भी कर सकते हैं। वैसे बहुत सारे लोग जो है ना इसको कुकर में भी बनाते हैं पीसेस में करके, पर पर्सनली मुझे वो पसंद नहीं आता, वो टेस्ट ही नहीं आता जो इस तरह से बनाने में आता है। बना सकते हैं पर वो वाला टेस्ट अगर चाहिए ना आपको ओरिजिनल हलवे वाला, तो आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है।
तो बस अब हमने यहाँ पर देखिए सारी गाजर को कद्दूकस कर लिया है और अब गैस पर एक कढ़ाई रख देंगे, इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी और जैसे ही घी मेल्ट हो गया है इसमें हम ये सारी गाजर डाल देंगे और इसको तीन से चार मिनट घी में अच्छे से भून लीजिए। अब इसमें डालेंगे एक कप दूध और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढक देंगे और ढककर आप इसे तब तक पका लीजिए जब तक कि जो गाजर है थोड़ी सॉफ्ट ना पड़ जाए। तकरीबन सात से आठ मिनट लगेंगे। और ये देखिए जब गाजर यहाँ पर सॉफ्ट हो गई है, मैं इसमें यहाँ पर दो से तीन बड़े चम्मच घर की ताज़ा मलाई डाल रही हूँ। अगर आपके पास ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसमें मीठे के लिए मैं यहाँ पर चीनी का यूज़ कर रही हूँ। आधा कप से थोड़ी सी कम मैंने चीनी डाली है। मीठा इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं, या फिर आप चाहें तो मीठे के लिए इसमें देसी खांड या गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। गुड़ डाल रहे हैं तो बाद में डालिएगा। और जब आप इसमें चीनी डालते हैं ना तो चीनी अपना पानी छोड़ती है, जिसकी वजह से वापस लिक्विड सा हो जाता है, पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इसे खुला ही पकाइए और लगातार चलाते रहिए। गैस का फ्लेम हमने मीडियम रखा है। और ये देखिए जब इसका सारा जो मॉइस्चर है ख़त्म हो गया तो बस अब हम इसमें लास्ट में डाल देंगे आधी छोटी चम्मच इलायची का पाउडर और आधी छोटी चम्मच ही मैंने इसमें केवड़ा जल डाला है। केवड़ा वाटर से इसमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर और खुशबू आती है, लेकिन अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Gajar ka Halwa बनकर के तैयार है। आप चाहें तो इसे एज it is सर्व कर सकते हैं और बिना मावा बिना खोए के भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। वैसे तो ये हमारा Gajar ka Halwa बनकर के तैयार हो गया है। आप चाहें तो इसे एज it is सर्व कर सकते हैं और चाहे तो इसमें थोड़ा ड्राई फ्रूट भी डाल कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे बनाने वाली हूँ चांदनी चौक का स्पेशल Gajar ka Halwa, तो कुछ उसी तरीके से मैं इसे प्रेजेंट भी करूँगी। तो मैंने यहाँ पर एक थाल ले लिया है और इसमें हम ये सारा Gajar ka Halwa शिफ्ट कर देंगे और इसे ऊपर से इस तरीके से लेवल कर लेंगे, जैसे कि आपको मार्केट में मिलता है ना, या बड़ी-बड़ी हलवाई की शॉप पे मिलता है, बिल्कुल इसी तरीके से। और यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें हम 250 ग्राम मावा डाल देंगे। आप चाहें तो बाज़ार का रेडीमेड ले लीजिए या फिर एक लीटर दूध को गाढ़ा करके अच्छे से उसका भी आप मावा तैयार कर सकते हैं। और अब लो फ्लेम पर हम इसे कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे। उतना ही भूनना है कि ये हल्का सा सॉफ्ट पड़ जाए, ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है। अब मैं इसमें यहाँ पर डेढ़ बड़े चम्मच चीनी डाल रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए जैसे ही चीनी ने अपना पानी रिलीज़ कर दिया तो ये मावा जो थोड़ा और सॉफ्ट हो जाता है। जैसे ही चीनी मेल्ट हो गई है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ये जो मावा है हम इस गाजर के हलवे के ऊपर डाल देंगे और इसे इवनली बिल्कुल पतली पतली सी लेयर इस तरीके से फैला लेंगे। ये देखिए देखने में बढ़िया लग रहा है ना। अभी इससे ज़्यादा और बढ़िया करेंगे हम इसे, तो हम इसको गार्निश कर देंगे थोड़े से चांदी के वर्क के साथ और इसके ऊपर थोड़ा सा मिक्स ड्राई फ्रूट इसे इस तरीके से ऊपर डाल देंगे और इसे ऊपर से हल्का हल्का प्रेस कर देंगे ताकि जो ड्राई फ्रूट है इसके अंदर अच्छे से सेट हो जाएगा। ये देखिए लग रहा है ना शानदार एकदम। और बस आप इसे सर्व कर सकते हैं। आप गर्म या ठंडा खाइए, लेकिन गर्म ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो मैं इसे गर्मा गर्म सर्व कर रही हूँ। और ये देखिए चाहे तो इस तरीके से सर्व करिए, डायरेक्ट कट करिए और सर्व कर दीजिए।
चांदनी चौक में बिल्कुल इसी तरीके से मिलता है दोने में आपको। और या फिर इस तरीके से उनके वहाँ पर ना नीचे भट्टी के ऊपर ये रखी होती है परात, और जो नीचे से गरम गरम होता है, वैसे उसमें घी बहुत ज़्यादा होता है। मैंने इसमें घी बहुत ज़्यादा नहीं डाला है क्योंकि हम थोड़े से डाइट कॉन्शियस हैं इसीलिए। और अब हम इसमें से थोड़ा सा हलवा इस तरीके से निकालेंगे, उसे मिक्स करेंगे और इसे सर्व कर देंगे गर्मा गर्म। और ये देखिए लग रहा है ना शानदार, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। तो आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अब मैं बनाने वाली हूँ आंवले की चटनी। आंवला सीज़न में है, आंवला हमें ज़रूर खाना चाहिए, हमारी स्किन हमारे हेयर के लिए कितना फ़ायदेमंद है ये हम सभी जानते हैं। तो यहाँ पर मैंने तीन आंवले ले लिए हैं और इन्हें हम रफली इस तरीके से काट लेंगे और जिसकी गिटक होती है ना वो हटा देंगे। दो हरी मिर्च ले लेंगे, उन्हें भी रफली काटेंगे। आधा प्याज लिया है उसे भी काट लेंगे और साथ ही एक टमाटर काट लेंगे। और मेरे पास यहाँ पर ये हरा लहसुन है, अगर आपके पास हरा लहसुन ना हो तो आप दो से तीन लहसुन की कलियाँ डाल दीजिए या फिर इसे बिना लहसुन के भी बना सकते हैं। मैं इसके ऊपर की जो एक वो रहती है ना पतली सी लेयर, उसे हटा देंगे और रफली इसमें काट लेंगे। और अब यहाँ पर मैंने ले लिया है ये चॉपर, इसमें डाल देंगे और इसको हम चॉप कर लेंगे बिल्कुल बारीक, जैसे चटनी पीसते हैं ना बिल्कुल इस तरीके से। आप चाहें तो इसे ग्राइंडर जार में भी कर सकते हैं, पर आप कोशिश करिएगा कि इसे हल्का सा दरदरा ही रखिएगा तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। और ये देखिए हमारी आंवले की चटनी बनकर के तैयार है। आप इसे रोटी परांठा किसी के साथ भी खाइए, टेस्टी भी है और हेल्दी भी है। आप इसे किसी भी एयर टाइट जार में रख के एक हफ्ते तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। आई होप आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। अब मिलती हूँ एक नई रेसिपी और एक नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।